Hi friends, welcome back to Priya's DIY channel और मैं हूं प्रिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ उम्र से पहले हुए सफ़ेद बालों को काला करने का मेरा पर्सनली फेवरेट और फास्टेस्ट रिजल्ट्स देने वाला नुस्खा शेयर करूंगी, जिसकी हेल्प से आप सिर्फ एक घंटे के अंदर अपने सफ़ेद बालों को बिना किसी हार्मफुल केमिकल्स के काला होते हुए देख सकेंगे। इस रेमेडी को फॉलो करने पर आपको फिर से कभी भी प्रीमेच्योर ग्रे हेयर या वाइट हेयर्स की शिकायत भी नहीं होगी। सो चलिए जानते हैं आज की मेरी इस रेमेडी के बारे में, लेकिन उससे पहले
सब्सक्राइब कीजिए Priya's DIY channel को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए मेरे फ्यूचर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है।
सबसे पहले इस रेमेडी को बनाने के लिए एक बोल ले लें और उसमें करीब एक ग्लास पानी ऐड करें। जब पानी उबलने लगे तब उसमें डालें एक tablespoon black coffee. Black coffee को बॉईल करने पर उसमें से नेचुरल डाई रिलीज होती है, लेकिन ये कलर स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, इसलिए इसके कलर को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हमें इसमें ऐड करनी है वन टेबलस्पून ब्लैक टी और वन टेबलस्पून आंवला पाउडर। ब्लैक टी इस होममेड हेयर डाई को परमानेंट रिजल्ट देने में मदद करती है। साथ ही आंवला पाउडर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन सी बालों को हेल्थी बना के सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करने में मदद करती है। इस सोल्यूशन को आपको कम से कम धीमी आंच पर ही 20 से 25 मिनट तक बॉईल करना है, जिससे एक गिलास पानी में से 70 टू 80% पानी जल जाए और एक थिक डाई रेडी हो जाए। 20 मिनट बाद गैस को बंद करके हमें इस डाई को पूरी तरह से ठंडा होने देना है और जब ये डाई पूरी तरह से ठंडी हो जाए तब इसे क्लीन एंड ड्राई बालों में ब्रश की हेल्प से रूट से लेकर टिप तक लगाना है। अगर आपने बालों में मेहंदी, कलर या फिर केमिकल डाई यूज़ की है तो इस होम रेमेडी को यूज़ करने से पहले कम से कम पंद्रह दिन का गैप रखें, नहीं तो आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। इस होममेड हेयर डाई को लगा के आप कम से कम एक से दो घंटा लगा रहने दें और उसके बाद सिर्फ सादे पानी से ही बालों को वॉश कर लें। बस ध्यान रहे कि कम से कम 24 घंटों के लिए बालों में ऑयल, शैम्पू या फिर कंडीशनर यूज़ ना करें। इस डाई के फर्स्ट यूज़ में ही आप अपने प्रीमेच्योर वाइट हेयर्स को ब्लैक होते हुए देख सकेंगे और अगर आपके ज़्यादा सफ़ेद बाल हैं तो हो सकता है इसे आपको हफ्ते में दो बार लगाना पड़े, जिससे ये डाई पूरी तरह से आपके सफ़ेद बालों को कवर कर सके। सो फ्रेंड्स, आज ही इस रेमेडी को ट्राई करें और आपके रिजल्ट्स भी मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करके शेयर करना ना भूलें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरा आने वाला एक भी वीडियो आप मिस ना करें।